जिला थाना कोतवाली नगर क्षेत्र में शिकोहाबाद रोड पर जर्जर मकान के ध्वस्तीकरण कार्य के दौरान भरभरा कर गिर गया। जर्जर मकान के मलबे में चार मजदूर दब गए। मकान का लेंटर गिरने से एक दर्दनाक हादसा हुआ। मलबे में दबने के कारण एक मजदूर रंजीत पुत्र ओम प्रकाश उम्र लगभग अट्ठाईस साल की दर्दनाक मौत हुई। हादसे में तीन अन्य मजदूर गंभीर रूप से घायल हुए। घटना आज सुबह लगभग छह बजकर पैंतालीस मिनट की है, जब मजदूर मकान को ध्वस्त कर रहे थे तभी अचानक जर्जर मकान की एक दीवार खिसक गई, जिससे पूरा लेंटर भरभरा कर गिर गया। मलबे में चार मजदूर दब गए। अचानक मकान का लेंटर गिरने के हादसे की खबर होते ही भगदड़ मच गई। मौके पर पहुंचे स्थानीय लोगों ने मलबे में दबे लोगों को बचाने के लिए राहत बचाव शुरू कर दिया। स्थानीय लोगों ने कोतवाली में सूचना दी। सूचना मिलते ही प्रभारी निरीक्षक राजेश चौहान मय पुलिस बल के मौके पर पहुंचे। तुरंत रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया। पुलिस और बचाव दल ने किया रेस्क्यू। घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया। रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान मलबे में दबे मजदूरों को बाहर निकाला। दुर्भाग्यवश एक मजदूर की मौके पर मौत हो गई। मृतक मजदूर का नाम रंजीत है, जो कि एटा शहर के मोहल्ला कटरा का निवासी है, जबकि तीन अन्य मजदूरों को गंभीर हालत में नजदीकी अस्पताल में भर्ती कराया। पुलिस ने घटना की जांच शुरू कर दी और इस बात का पता लगाया जा रहा कि लेंटर गिरने का कारण क्या था। हादसे में भास्कर पुत्र अशोक निवासी मोहल्ला कटरा, मोनू पुत्र ब्रह्मानंद, सोनू पुत्र फुलवारी निवासी हिम्मत नगर घायल हुए हैं। धराशायी हुए मकान के मालिक का नाम अशोक सक्सेना है, जिनके मकान में ध्वस्तीकरण का कार्य चल रहा था। जानकारी के अनुसार मकान के ध्वस्तीकरण की कोई अनुमति नहीं ली गई थी।
नाम है आपका?
अनिल कुमार गुप्ता।
क्या घटना क्या हुई इसमें?
एटला जी मकान खसा रहे, वो गाड़ी डंपर जा रहे, पूरा लेंटर धस गया नीचे गिर गया, उसमें चार लेबर वाले दब गए
अच्छा,
और ये दब गए से मशीन से द्वारा निकाले गए।
मशीन पे निकाले गए।
हाँ,
अच्छा, मतलब क्या कर क्या रहे थे वो लोग?
ये लेंटर गिरा रहे थे ऊपर का।
लेंटर के नीचे, लेंटर गिर गया वो।
हाँ, लेंटर नीचे थे, ये ऊपर से लेंटर गिरा रहे थे, एक दीवार गिरा रहे, पूरा लेंटर गिर गया इनको।
कितने लोग दबे हुए थे इसमें?
ये पांच जने, एक तो ऊपर भाग गया, चार दब गए।
तो पुलिस मौके पर आ गई थी?
हाँ, पुलिस मौके पर आई, पंद्रह मिनट में पुलिस आ गया।